बॉलूड की दुनिया में कई ऐसे विलिन हैं जिनें भुलाया नहीं जा सकता। उन्हीं में से एक नाम आता है रजा मुराद का। रजा मुराद की फिल्मों में नकारात्मक भूमिकाओं को चलते, लोग इन्हें असल जिंदगी में भी नफरत करने लगे थे। वहीं आज भी उन्हें पूरी बॉलूड इंडस्ट्री में किसी पैचान की जरूरत नहीं है। रजा मुराद को आज हर कोई जानता है। इनका जन 23 नॉमबर 1950 को हुआ। फिल्मों में नकारात्मक भूमिकाओं निभाने के लिए पूरे भारत में ये प्रसिद्ध है। इन्हों ने फिल्मों में विलन के परिभाशाई बदल दी। रजा मुराद यूपी के रामपूर से बिलोंग करते हैं। इन्होंने हिंदी और पंजाबी भाशाओं की कई फिल्मों में काम किया इन्होंने अपने करियर की शुरुआत 1965 के फिल्म जट से की थी जो पंजाबी भाशा की थी ये पंजाबी फिल्म थी इसके बाद इन्होंने बॉलूड की कई फिल्मों में काम किया जिन में प्रेम रोग, राम तेरी गंगा मेली, त्रीदेव, मोहरज यसी दमदार फिल्म है वही इन्होंने आखरी बार 2018 में फिल्म पदमावत में जलालो दिन खिलजी का करदार निभाते वे दिखाई दिये थे लेकिन अगर बात करें इनके बेटे की तो इनके बेटे का नम अली मुराद है इनके बेटे भी अपकमिंग फिल्म धीट पतंग से बॉलीवड में डेब्यू कर रहे हैं ये फिलम अगले साल आएगी वहीं इस फिल्म में इनके अपॉजेटर, मेन लीड अक्टरस के तौरपर प्रिया बेनरजी नज़राएगी प्रिया बेनरजी एक बॉल्लिवेड फिल्म के निज रहे हैं आपको बता दिए ये फिल्म में क्रिक्ट बेस्ट फिलम है इस फिल्म में कुछ क्रिकेट से जुड़ी कहानियां बताई जाएंगी तो दोस्तों को रजा मुराद के बेटे अली मुराद के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कॉमेंट में बताईए साथी बॉलवड से जुड़ी ऐसे खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजे